ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज मैं आपको बताऊंगा एक अतीप राचीन गोपनिय सभा वशीकरण मंत्र ये मंत्र ऐसा है जो कि सर्वजन का आकरशन कर सकता है इस मंत्र में मोहिनी की शक्ति समाहित है जो कि आपके संपर्क में आने वाले उन सभी को आपके वशिभूत कर देती है बहुत ही प्रभावी बहुत ही चमतकारी मंत्र है यदि एक बार अपने जीवन काल में कोई इसका जाप कर लेता है तो जन्मत जन्मांतर तक ये जो मंत्र है ये उसके साथ रहता है इसके सिद्धी ऐसी है कि एक बार सिद्ध हो गया तो जब तक इस भूलोक में आप रहेंगे तब तक सभी आप से वशिभूत रहेंगे इस मोहिनी मंत्र को सिद्ध करना बहुत ही आसान है और अति प्राचीन अति गोपनी होने के कारण कुछ ही लोग होंगे जो इसको जानते हैं किन्तो आज ये मैं पब्लिक डोमेन में दे रहा हूँ जिससे की आम मानस जो है वो इसका प्रियोग कर सके और अपनी जो भी अभिलाशा है उसको पूर्ण कर सके ये मंत्र जो है ये महाभारत काल का है लगभग पांच से छे हजार साल पुराना ये मंत्र आपको आज मैं दूँगा जो कि किसी को भी पलक जपकते ही आपके सामने नत्मस तक कर देगा इतना अद्वितिय ये मंत्र है कि एक बार आप कर देंगे तो आपको इसके असर उम्र भर दिखते रहेंगे ये जो मंतर है ये सर्वजन वशीकरन मंतर की श्रेणी में आता है अर्थार्थ यदि इसे आप करते हैं इसकी सिध्धि प्राप्त कर लेते हैं तो जहां भी आप जाएंगे वहां पर आपकी जयजय कार हो जाएगी कई लोग ऐसे बिजनेस में होते जहां पर कि लोगों को इंफ्लूएंस करना होता है तो उस जगर पर भी ये मंत्र काफी सटीक लगता है आप इसका प्रयोग कर सकते हैं यदि किसी स्त्री को आकर्शित करना हो अपने बॉस को आकर्शित करना हो या किसे से कोई काम मनाना हो तब ये मंत्र जो है सटीक काम करता है और सोने पर सुहागा ये है कि इस मंत्र का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है यदि आप इसे तूटा फूटा भी करते हैं कहीं पर कोई तूटी हो जाती है तो भी ढरने की बात नहीं है ये मंत्र कभी आपको हानी नहीं पहुँचाएगा हाँ यदि आपका जो मनुरत है यदि आपकी जो भावनाएं हैं वो किसी को आहत करने की है किसी को नुकसान पहुँचाने की है तो ये मंत्र जो है आपके लिए अभिशाब बन जाएगा किसी को आहत करने के लिए इस मंतर का प्रियोग ना करे यदि पती पत्नी में कोई कलेश हो कलह कलेश चल रही हो लगातार पती पत्नी की ना सुन रहा हो या फिर पती जो है मारता पीरता हो तो उस समय पर इस मंतर का प्रियोग किया जा सकता है mostly इसका प्रियोग तब किया जाता है जब आपकी बात कोई सुनी ही ना रहा हो और आप पर अत्याचार हो रहा हो उस समय पर इस मंतर का प्रियोग किया जा सकता है इस मंतर में इतनी अद्वतिय शक्तियां है जो कि आपका काम पहले ही दिन से बनाना शुरू कर देती है लेकिन कुछ प्रिकॉशन्स हैं कुछ ऐसी साफधानिया हैं जिनका कि आपको ध्यान रखना है इस मंतर को कभी भी किसी का अनिष्ट करने के लिए प्रियोग में ना लाएं और यदि आप ऐसा करते हैं तो ये मंतर जो है आपकी जिन्दगी खराब करतेगा तो जैसे कि मैंने बताया इसको सात्विक कर्मों में लगाएं किसी का भला करने के लिए लगाएं तो ये आपके लिए वर्दान साबित होगा इस मंतर को प्रियोग करने से पहले जैसे आप कोई बीड़ी पीते हों कोई गुटका सिगरेट धुमरपान करते हों तो उसको एक महीने पहले ही छोड़ दें और उसके बाद जो है इस मंतर की सिध्धी प्राप्त करें तो ये मंतर आपके लिए पहले ही दिन से असर दिखाना शुरू कर देगा यदि आप मादक परदार्त का सेवन करते हैं मास मैदिरा खाते हैं तो ये चीज़े जो हैं आपके लिए नहीं हैं ये चीज़े आपके लिए काम नहीं करेंगी तो सबसे पहले जिस मुख से आप इस मंतर का जाब करोगे उसे शुद्ध कीजिए बिना शुद्धी के ये मंतर जो है आपके लिए नहीं होगा इसको मत कीजिएगा सबसे पहले अपने आपको शुद्ध कीजिए और फिर इस मंतर का जो है गुमफन कीजिएगा इस मंत्र की 108 की संख्या में त्रिकाल संध्या आपको एक माला जो है जाप करनी है एक माला में 108 दाने होते हैं तो आप तीन माला हैं जो है सुबै, दोपहर और शाम इसकी जपे 21 दिनों तक कि यह साधना होगी और इसके बाद जो है यह मंत्र सिद्ध हो जाता है सिद्धी का कैसे पता लगेगा कि जो भी आप इच्छित व्यक्ति सोच कर इस मंत्र का जाप करेंगे वो आपके कदमों में आ जाएगा यदि कोई इच्छित व्यक्ति ना हो तो आपको देखना है कि इस मंत्र के बाद से आपके साथ काफी लोग जुड़ने लग गए हैं आपकी बात को जो है उपर रखा जाता है आपकी बात को माना जाता है तो ये भी इस मंत्र के प्रभाव हैं जो कि आपको सर्वश्रेष्ट बना देते हैं चाहिए आप कुछ भी कहें वो सबको मानने होगा तो आएए जानते हैं साधना कैसे करनी है आपको पूर मुखी होकर बैठ जाना है लाल रंग का आसन बिछाना है और इस मंत्र का 108 की संख्या में गूमफन करना है आएए मंत्र आपको बता देता हूँ मंत्र है ओम कलीं हरीम श्रीम सरवजनस से रदयम मंवश्यम कुरु कुरु स्वाहा यदि कोई प्रेमी का हो कोई प्रेमी हो जिसको कि आप आकर्शित करना चाहते हो तो सरवजनस से के जगहे पर आप उनका नाम ले सकते हैं या फिर अगर जो भी आपको देखे या आप में ऐसा attraction आजाए एक ऐसी अधुशक्ति आजाए जो कि सबको वशिभूत करे तो इसके लिए सरुजनस से आपको यहाँ पर रखना होगा यदि कोई special person है उसको आप attract करना चाहते हैं तो यहाँ पर उसका नाम ले सकते हैं इसके बाद आपको जो है एक दीपक जलाना है कुछ मिठाई रखनी है कुछ नवैद रखे लोबान और जो दिया है वो घी का जलाए शुद्ध देशी गाएं का घी होना चाहिए और कोई घी इसमें नहीं चलेगा मार्केट में मिलने वाली घी से परहेच करें और खुद अपना जो होता है गाएं का घी वो प्रयोग में लाएं बहास का घी इसमें नहीं चलेगा गाएं का घी होना चाहिए और इसके बाद जो है आप इसका जाप शुरू करें जाप शुरू करने से पहले पहले दीपक ज नहीं छोड़ेंगे और अगनी देव साग्रे करें कि इस साधना में आपके पकपक पर सहायक हो और उनसे अनुमुति लेकर अपने ग्राम देवता अपने कुल देवता को हाथ जोड़कर उसके बाद जो है ये मंत्र प्रारंब गरें जब इसका गुमफन आपकर लेक साध की संख्या खतम हो जाए तो जो भी दिया है उसको बुझाएना कई बार मैं देखता हूँ कि जैसे ही चैंटिंग खतम होती है दिया बुझा कर रख देते हैं जब तक दिया जल रहा है उसको जलने देजिए जो चीज जहां पर जैसी है जब तक दिया जल रहा है तब तक वो चीज वही होनी चाहिए आपको अगनी देव को आमंतरन देना होता है जब आप इसका गुमफन करना शुरू करते हैं उस समय पर अगनी देव को बलाएं उसको उनको जो है अपने इस यग्य में अपने इस साधना में एक स्थान दे औ दीपक बुझ जाए तब यह समझेगा कि वो आपिस चले गए है और उसके बाद जो है जो भी आपको साफसफाई करनी है वो कीजेगा और उससे पहले जो है दीपक को बुझाए ना ऐसा करने से आपकी जो साधने वो खंडित हो जाती है कुछ साफधानिया है जैसे कि आप की संख्या का जाब करने के बाद ही उठना है और जब आप यह साधना करें तो आपके आसपास कोई ना हो चाहे वो आपके घर में हो पहाड पर हो जंगल में हो गुफा में हो जहां पर भी आप करें वहां पर एकांत में करें किसी का साथ ना ले जब यह साधना आपकी पू इसकी सफलता के लिए आगरह करना है कि आपके इस साधना को पूर्ण करें और अपना आशिरवात बनाये रखें और यदि कहीं पर कोई द्रूटी हुई हो मंत्र में कुछ समझ में ना आ रहा हो तो आप कॉल कर सकते हैं या फिर मुझे मेल कीजेगा info at the rate mohinividya.com धन्यवाद